अगर पानी की तरह पैसा हाथ में नहीं रहता तो जल्द अपनाएँ ये vastu tips. घर में सुख, शांति, समृद्धि और धन खुशहाली बनाए रखने के लिए कुछ खास बातों का पालन करना जरूरी होता है। हिंदू धर्म में इन नियमों को वास्तु नियम के तौर पर जाना जाता है। पुराने समय से इन बातों का खास ख्याल रखा जाता है। वास्तु से जुड़ी बातों में धर्म और शास्त्रों की बातों को भी शामिल किया जाता है। दोस्तों, अपने अपने आसपास ऐसे कई लोगों को देखा होगा जो दिन रात कड़ी मेहनत करते हैं, उसके बावजूद भी उसके ज़िंदगी में आर्थिक तंगी बनी रहती है। पैसा का आगमन तो होता है लेकिन टिकता नहीं है। इसके लिए वे तमाम तरह के उपाय करते हैं, लेकिन लेकिन स्थिति जस की तस बनी रहती है। ज्योतिषी शास्त्र और vastu Shastra में इस समस्या को दूर करने के लिए उपाय बताए गए हैं। आज हम आपको वास्तु और ज्योतिषी के अनुसार उपायों को बताने जा रहे हैं, जिसको अपनाकर आर्थिक तंगी को दूर किया जा सकता है। लेकिन उससे पहले अगर आप भी चाहते हैं कि माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद आप पर बना रहे तो इस वीडियो को एक लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कमेंट बॉक्स में जय माँ लक्ष्मी जरूर लिखें। नंबर एक, उत्तर दिशा में फाउंटेन रखना आर्थिक रूप से लाभकारी होता है। घर के द्वार के सामने दूसरा द्वार बनाने से बचें, इससे इससे धन संचय नहीं हो पाता। नंबर दो, सबसे पहले तो अगर घर या दुकान में हमेशा मकड़ी के जाले लगे रहते हैं तो उन्हें तुरंत हटा दें और आगे से साफ सफाई का पूरा ध्यान रखें। नंबर तीन, साथ ही अगर घर या दुकान की दीवारों पर निशान पड़ गए हैं या उनकी पापड़ी उतरने लगी है तो उसे जल्दी ठीक करवा लें, इससे आपको धन से जुड़ी परेशानियाँ हो सकती हैं। नंबर चार, घर दुकान में लगे पौधों पर अगर सूखी पत्तियाँ नजर आए तो उन्हें तुरंत ही काट दें, वरना आपके घर में आर्थिक समस्या बढ़ सकती है। नंबर पाँच, इसके अलावा घर या दुकान में या आसपास कहीं चमगादड़ का डेरा हो तो यह बहुत ही अशुभ होता है। यह खर्च और समस्या संबंधी समस्याओं का कारण बन सकता है। नंबर छः, vastu Shastra के अनुसार उत्तर पूर्व दिशा धन आगमन की दिशा होती है और अगर इस दिशा में भारी सामान रखा हो या इस जगह पर बहुत ही गंदगी रहती हो तो आर्थिक परेशानियों का सामना करना पड़ता है। घर में धन आगमन की गति धीमी हो जाती है। नंबर सात, उत्तर या पूर्व दिशा में अगर हर समय अंधेरा रहता हो तो परिवार के सदस्यों के बीच मतभेद बढ़ सकता है, इसलिए इस दिशा में हमेशा उजाला होना चाहिए।
नंबर आठ, ऐसे ही दक्षिण दिशा में यम की दिशा मानी जाती है। इस दिशा में दरवाज़ा या तिजोरी रखना पैसों और आयु की हानि कराने वाला होता है। नंबर नौ, vastu Shastra में कहा गया है कि घर में पूजा घर में कमलगट्टे की माला रखने से धन की दुर्बलता दूर होती है और माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद घर के सदस्यों पर बना रहता है। वहीं ज्योतिषी शास्त्र में कहा गया है कि अगर आर्थिक तंगी लगातार बनी रहे तो घर की उत्तर पूर्व दिशा में किसी बर्तन में नमक रखें और उसे समय समय पर बदलते रहें। नंबर दस, ज्योतिषी शास्त्र घर में भूलकर भी कांटेदार पौधा न लगाएँ। ज्योतिषी शास्त्र में इसे अशुभ माना गया है। यह घर में बरकत नहीं होने देता। नंबर ग्यारह, अगर बात vastu tips की करें तो घर के उत्तर दिशा में मेटल की कछुआ रखें। इससे घर में सकारात्मक का संचार होता है। बता दें कि कछुए को भगवान विष्णु का अवतार कहा गया है। नंबर बारह, बहुत से लोगों को अपने पर्स में ढेर सारे पुराने बिल, गैर जरूरी कागज या तमाम तरह के सामान आदि रखने की आदत होती है। वास्तु में धन स्थान पर किसी भी प्रकार की गंदगी को बहुत बड़ा दोष माना गया है, जिसे धन स्थान पर बिल्कुल नहीं रखने देना चाहिए। वास्तु के अनुसार कोई व्यक्ति यदि धन स्थान जैसे तिजोरी या पर्स आदि में गैर जरूरी चीजें रखता है तो वहां से धन की देवी लक्ष्मी रूठकर चली जाती हैं। नंबर तेरह, वास्तु के अनुसार पर्स के भीतर सिक्के और नोट को हमेशा अलग अलग रखना चाहिए। ऐसे में भूलकर भी सिक्के और नोट को पर्स के एक ही में न रखें। दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। आज की जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को एक लाइक करें। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।